नमस्ते दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल फैंडिसी दुनिया में दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इंडेप्ट मैंनलाइसिस करेंगे मलीशे ओमिन वर्सेस नेपाल ओमिन्स के भी जो केला जाएगा यह मैच होगा कहां पर यह मैच होगा मलीशय में और बंगी क्रिकेट स्टेडियम में देखो हम लोग इस वीडियो में दोने टीम के बारे में करेंगे इंडेफ्ट मैंनलाइसिस क्या कुछ मिलेगा मिलेगा प्रोबबल बैटिंग ओर्डस ठीक है इनके प्रोबबल उप्रिइव बाॉलिंग यंडेट बॉलिंग ऑप्शन्स साधिसाद प्लेयर स्के रिकॉर्ड टीटीट इसके रिकॉर्ड रिसें रिकॉर्ड और जो अलग मिलेगा यह तो आपको क्रिक इंफो में भी मिल उसके बाद हमलोग निपाल के प्लियर्स प्रॉबबल बैटिंग ओडर इनके ऑपनिंग बॉलिंग डेट बॉलिंग प्लेस के रिकॉर्ट और नेपाल के प्लेस नहीं रिसेंटली क्या किला है ललतिपूर मेयोर्स कुछ ओमेंस चैंपियंशिप बोल के एक T20 सीरीज हुआ था इनके डोमेस्टिक में वह किलके रखा है इससे पहले जो नेपाल ओमेंस ने बहुत लास्ट यर क्रिट खिला था इंफक्त नेपाल में जुन में शायद खिला था लास्ट यर नेपाल ओमेंस ने इंटरनेशनल का मैं बात करू मतलब जो आइससी रिकॉमेंडेट होते है ठीक है बट डोमस्टिक रिकॉर्ड है वो भी शेयर करूंगा और दोस्तों जो अलग मिलेगा वो होगा दोस्तों इनके हेट वे डिकॉर्स दोनों टीम का यह भी मैं आपके सामने रखूंगा इस वीडियो में और यहां से आपको जो एसोशेट्स कंट्री या फिर दोस्तों कम क्रिकेट खिलने वाले नेशन्स होते उनके जो मैचेस होते वो मेंसो या मेंसो वो कवर करने का ट्राय करूंगा और इसके लिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है करना वीडियो को पसंद आया तो लाइक करना चैनल में न यह ना ओमेंस क्रिकेट है यह आपको टीटेन वाल आवर इसको दिख रहा है 90 यह ना आप 120 कर सकते हो देखो बेसिकली मैं क्या बोलना चाहूंगा यह 120 कब बनेगा जब अगर नेपाल ओमें ने बैटिंग किया नेपाल ओमें बैटिंग किया तो थोड़ा सा ज्यादा रन बन सकता है क्योंकि इन दोनों के भी जब इससे पहले हिट्वेट्स हुआ था ना किसने वह इंडिया था नेपाल ओमें बट अगर मलीशियों में बैटिंग करेंगे ना तो वह 900 ही बनेगा ऐसा मुझे लग रहा है क्योंकि इनके पाल जो बेस बैट्समें थी ना बैट्ट स्टार्ट अगना और जैसे कि मैं बताया वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड कॉमें सेक्शन में आपको टेलीग्रम का लिंक मिलेगा लिंक से आप टेलीग्रम चैनल जॉइन हो सकते हो ठीक है स्लाइटली वेदर डिस्टरब कर सकता है बट मुझे ने लगता बहुत ज एलिसा मरिया इसमाइल एलिसा हंटर जो है ने इनका सबसे बेस्ट बैट्समें बेटर वह दुस्तों वन नाउन केल दिए वह अभी अभी अबलेबल शायद नहीं है ऐस पर ऑफिशल स्कॉर्ड अगर वह आ जाती है बात अलग है अगर वह नहीं आती है तो तोड़ा सब व वन चेंज आ सकती है डेथ बॉलिंग में कौन रहेगा आइना नजुवा लास्क टी लास्क टाइम किया था बट आइना नजुवा विकी करेंगी तो शायद यह बॉलिंग के चांसेश कम रखती है बैसी के लिए आइना हशीम और दोस्तों आईसा एलिसा यह सब आपको डे मलीशwiąz친 ऑमिन का एक सवाल मैं भी आपसे पूछूँगा अगर नेपाल ओमिन के फिसा Cup ने लान पायक्त में नेपाल ओमध better है बट यहाँ पर एक सवाल मैं भी आपसे पूछूँगा अगर नेपालोमिन ने first innings में batting किया तो उनके भी wickets गीरेंगे ठीक है अगर नेपालोमिन ने first innings में balling किया ये match ideally 70 to 30 ratio में बटेगा अगर नेपालोमिन ने first innings में balling किया ठीक है 70% chance ने match easily win कर जाए नेपालोमिन ठीक है अगर नेपालोमिन ने balling first किया अगर नेपालोमिन ने batting first किया तो ये ratio थोड़ा सा reduce हो जाएगा 40-60 बनेगा क्योंकि नेपालोमिन का भी wicket गिरना चाहिए बाद में आता है वो पॉइंट में ballers अभी एक एकर के अनलाइसे वें जूलिया 42-22 इंडिया इमें तहीरा का अबर से पास्टो रन डिसेंट ऑप्शन है बट इन्होंने पास्टो रन बनाने के लिए 42 matches खेला एक सबसे important and key rule समझ लो अगर यह विकी नहीं करती है और आईना नजवा विकी करती है तो इनका importance बहुत reduce होगा मुझे लगता है कि विकी से 20 points मिल सकते है आपको अगर यह विकी नहीं करती है importance इनका reduce होगा अगर यह विकी करती है तो importance इनका बना रहेगा ठीक है ना इनके लास्ट फाइफ टी टू इन्टे में एक 22 run का knock है ओमेंस cricket है 22 run के knocks में ज्यादा boundaries आपको नहीं दिखेंगे और इनका strike rate का negative points भी मिलने के एक high chances रहते हैं तो सबसे ज्यादा easy और possible chances होता है कि आप ऐसे विकी को रखो जो विकी से भी आपको points देंगे अभी ट्रिम 11 की new format के साब साब 10 player भी same team से ले सकते हो तो उसमें जरूर strong team का विकी लेना सिर्फ इस match का बात नहीं कर रहा हूं यह आपको fantasy में in future भी help करेगा इसलिए मैं बता रहा हूं ठीक है आइना नजुआ बारा टीट्वींट्या में सिर्फ 31 run बनाया कुछ खास नहीं किया पर last match में इन्होंने कुछ matches में बॉलिंग कर रहा है था पर चार ओवर इसलिफ डाला एक की विकेट है टीट्वींट्या का last five innings में इन्होंने बॉलिंग नहीं किया है जब किया था उसमें चार ओवर में एक विकेट भी निकाला था उसमें कृषिणा बेड़ेट दोस्तों इसने 17 match में टीट् इसमें लास्ट के कुछ इनिंग सब मैच में फ्लॉप एक बार बॉलिंग भी कर लिया इन्होंने मस एलिसा एक अच्छी बैट्स में रिसेंटली देखो मस एलिसा को मैं एक टाइम पे कैप बीसी बना था पता है मलीशियों मिन के जब मैंच इस होते ना वाइनिंदू दु चार इनिंग में बॉलिंग नहीं किया इवन डुमेस्टिक टीट्वींडी में भी बॉलिंग नहीं कराया इन्होंने टीट्वींडिया इसमें 48 मैंच में बंदी ने 704 बनाए उन्नीस के एवरेज से वेरी गूट ऑप्शन 26 विकेट्स भी है बट ओवर थोड़े से कम एक इन्होंने बॉलिंग जाजा नहीं कराया तो मैं अपने टीम में इनको एस क्लियर करूँगा कैब बिसी नहीं बनाऊंगा आपको रिस्क लेना है आई रिपीट आपको अगर रिस्क लेना है तो इनकी चगह एक्स्ट्रा किसी बॉलर को भी आप यूज कर सकते हो ठीक है अर इस पैच में 97 रन 101 ओवर में 21 विकेट है not a bad choice आप अगर ऐसे प्लैट्फॉर्म में खेल रहा है जहां पर आपको तीन बैटल लेना कंपल सरी है फ्राइ कर सकते हो यह आईडीली पहले बॉलिंग करती थी रिसेंटली मस अलीसा अरियाना नच्सिया दोनोंने बॉलिंग नह पर से स्ट्रॉंगर टीम के साथ मैच है स्लाइटली तो मैं तो नहीं लेने वाला आप चाहो तो कैप्टेन बना दो सब टीम में मैं तो प्रेफर करूंगा मती लो ठीक है ना आईन्या हमीजा टीविंडिया इस में 47 मैच में 184 रन है बट 104 ओवर में 30 विकेट है रिसेंट म इनको बाकि चार मैं आउट ओफाइव इनको विकेट मिला है तो मैं तो इनको अपने टीम में इंपोर्टेन मानता हूं बट स्लाइटली अगर रिकॉर्ड कम लोग ध्यां से देखेंगे 47 मैच में केबल थेस विकेट है रिसेंट पर्म अच्छा है इन्होंने रिसेंटली क अपनें थे नो फिलिप्पीन्स सिंगापूर प्रबबली एंड कुछ ऐसे टीम से वह बहुत भी कहा है निपाल क्या परेट तो मैं यह बताना चाहूंगा उस तीम के अगेंस्ट इन्होंने विकेट निकाला मैं इनसे क्रेडिट नहीं ले रहा हूं बट कैप्टन बनाने स से पहले दस बार सोच लो विंफ्रेट दुरेशंगम दोस्तों यह क्वालिटी प्ली आ रहा है इन्होंने 17 का अपरेशे 683 रन 128 ओवर में 31 विकेट बाइड डिफॉल्ट पीक और रिसेंड में इन्होंने 0 एक ट्विकेट तीन एक तीन एक तीन एक तीन एक तीन एक तीन ए थे थे मुझे याद नहीं आ रहा है मुस्त परशली वह भी सीरीज हुआ था मलीशया में हुआ था जो घ्रिसेंड में होए थे लिए थे 30 अलग-अलग नेशन ओमिन्स क्रिकेटर खेले थे उसमें दुस्तों महीं को गौर भी अच्छे बॉलिंग कर रहे थे मुझे याद नहीं आ रहा है आप कॉमेंट करके बताना ठीक है क्या भीटो लीटी ही था बहुत अलग अलग टीम दे तो उसमें भी उन फिर दुरी संगम अच्छे टीम के अगेंस्ट भी अच्छा क्रिकेट खेला था तो यह अच्छी प्लियर है इंगो टीम में रखना है क्या भी सिब ब यह पॉइंट में में बाद में डिसकस करता हूं महीरा इसमाइल 23-23 इसमें 18 विकेट है इनका 52 ओफर्स वेरी गुट और एक चीज़ जियां दो इन्होंने लास्ट फाइब इनिंग्स में 2-1-2-2-2-7-0 इकेट मुझे क्या लगता है पता है आपका आपन नेना मुस्ट फ इन्होंने लास्ट फाइब इनिंग्स में कुछ खास किया निया है पांच पर का पांच विकेट लेस अंडर 19 खिल आ रही है मैं नहीं लेने बाला अमालीन सोफ्रीन अबुजीमी एक टीट विकेट इंडिया ही खिला जहां पर एक ओवर में एक विकेट निकाला गैंधी न उन्हों बॉलिंग करा है मतलब टीम मानता है कि यह अच्छी बॉलर है ऐसा एलिसा फिर्दोस स्पेशली इस बॉल फर्स ड्रॉप नहीं कर सकते हो बाइस मैच में 16 विकेट है इनका और जंता का हाइली सिलेक्टेड आईने हमीजा का 47 मैच में 30 विकेट है वे बेटर आईस मैच में 13 विकेट 43 ओवर डाल गो है नमबर होवस थोरे से कमें इनका विकेट रिट भी थोरे से कमें डी महोनन को कुछ ऐसा यहां पर कुछ और भी प्लियर से मैं फिलाल नहीं लेने वाल आप चाहो तो रख सकते हो रिकॉर्स इन सी गेम्स वाल टीट्विंड यह मैंने र कि और श्रा डीट का भी ज्यादा पॉइंड नहीं है तो यहां पर इनसे बहुत बिटर होगा एक बॉलर को लेना जो विकेट लेस भी जाते है बट अगर आप एक बैस्में के जगा आप दो बॉइन ले रहे हो समझ लो आप तीन बैस्में लिया तीन बैस्में को लिया और लेसेन लास्ट चार ये रिसेन्ट ओफिस में भी देखो के तो अपनेंट वीक था स्टिल एलीशा 43 दुरेइशंगम 4 मैं 33 वें जुलिया 3 में 30 हशीम ने 4 मैं 13 यार किसी ने रनीर बनाया बेट बोलर से देखो 4 मैं 4 विकेट दुरेइशंगम स्माइल से ज्यादा हशीम क इसमाइल और इसमाइल और इसमाइल ने ओवर भी ज्यादा दाला तो कैप्टेन इनको थोड़ा ज्यादा प्रिफरेंस दे सकते हैं नजवा ने तीन मैच में सीफ 4 डाला नूर दानिया ने दूस्तों 4 मैच में 12 वें 4 विकेट निकाले और दूस्तों आईने हशीम यह हाई चार ओल्डाउंडडर वाला चार मतलब हमारे ओल्ड फॉर्मेट ऐमीट में खेल रहा हो एक रिस्क मेरा वान वालो तो ए्लीस्ट एक टिम में बेकटक कहलूंगा मैं एक फैंडेसी दुनिया फैमिली और ओल्ड फैंडेसी दुनिया निहाल मित्रा चला आते है निपाल प्लेयर्स के वे बिंदु रावल उपिन कड़ाएगा सिता राना मगर इंदु बर्मा फिर काजल श्विष्टा रुबीना चेतरी ममता चौधरी कभीता जोशी अपसरी वेगम कुछ हो सकता है ऐसा बैटिंग ओडर ओपिनिंग बॉलिंग क्या आता है कि कभीता कुनुवर असमीना दो डिफेंशल है बात में आऊंगा इमें इनके उपर सिता रानी मगर संगीता डेत में असमीना संगीता सिता रानी मगर ज्यान देना इनके जो पावर प्ले के बैट् यह बाकि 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 परमा कोई यह बवाई फंक इक भी नहीं चलो जुलिया व्याद्री तो आपक देखोगे में साथ मारे रूबिन चेट रहे काजिल सुष्टब भी परफोर्मेंस दे सकती है इंदु परमा थोरे से कम बीदु रावल का विकेंट गिर सकता है ठेक तो इं अब ध्यान देना ही किक करके काजिल शिष्टा ने 24 मैंच में 190 रण बना है दसकेवरेस से अगर यह विकी करती है और आपको दिखके लग रहा है कि वैंच जूलिया विकी नहीं करेंगी कि मैं अफ्टर ट्राइ करूंगा आपको देने का पिक मैंने डिसनली नोटिस किया कि वैंजूलिया कुछ मैंच में विकी किया कुछ मैंच में नहीं किया नंबर आफ विकी देख लेंगे अगर इनका एक विकी खेलती है तो कजल शिष्टा ही रहेंगी जो विकी भी करेंगी यह ज्यादा पॉइंस दे सकती है आपको यह बिसेंट ऑप्शन है ठीक है कर सकते हो ज्यादा बिटर ऑप्शन क्योंकि वह पॉइंस दे सकती है ना विकी से अगर मतलब थी बैटरस फॉमेट में खेला अगर आप थी बैटरस फॉमेट में नहीं खेल रहें तो दोस्तों ड्रॉप रोटेट कर सकते हैं क्योंकि बॉलिंग के चांसे कमें डुमस्टी ज्यादा किल गया रहे है जोती पांडे रिसेंटली सच्छी में इतना पंद्रा फॉर्टिन इन सत्रा अगर यह विकी करती है तो नॉट बैट च्वाइस और हां यह दोस्तों अच्छी पीक हो सकती है जोती पांडे विके थ्रोग करेंगी नहीं तोड़ा स्लोग खिलती है इन्होंने 12 मैच में 12 मैच में 114 रन बनाया जोती जी और 21 के अवरेज से ठीक है किसके लिए निपाल के लिए ठीक है अगर यह विकी करती है तो ट्राइक कर सकते हो काजया शिष्टा गर विकी करती है तो एक बात देख लेना विकी कौन है समझना खरका इन्होंने डुमस् इनका डिफिंशल प्लियर ग्रेंड लिग में नॉट ए स्मॉल लिग ग्रेंड लिग में कैप्टेन वाइस कप्टेन बना सकते हो इंदू बर्मा को और विकॉस यह आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगी घ्रिम लैवन में उठालो इन्कॉर्टेंट में रख लो ट्राइ कर सकते हो स्मॉल लिग में एक्स्ट्रा बॉल लेके जाओ इक्स्ट्रा बैक्समें यहां दो इस बात के उपर अफसर वेगम 21 मैच में 101 बना नम्दा 14 10 मैच में के बल 25 मैनी लेने वाला सितार अना मगर जी 30 मैच T20 आइस में खिला है इन्होंने 21 का एवरेस से पास करेंगी से फिस कैप्टेन भी है रुबीना चेतरी एक और एक्स्पिडेंस 32 मैच में 359 देखो रुबीना का रुबीना का रुट्वरा सकतार है 359 पास तो साथ के मुकाबल एवरेज जादा है बास क्यों रिजन क्या इसका इनका रिजन है कि यह बैटिंग मिल और में करती है एक पोड़ा साथ है कि यह एक दूरन बनाके नॉट आउट भी जा सकती है और कई मैच में इनको बैटिंग ही ना मिले तो एवरेज थोड़ा सा जाता है 94 ओबर है इनका 30 विकेट है नंबर फोबस बोथ सेम है सितन राना मगर का ठोड़ा सा जाता है तो यह पहला च्वा है इनका बॉलिंग का 29 मेंच में 81 ओवर में 26 विकेट ऐसा मुझे लग रहा है कि आपके उपने इनको डॉप करके आएंगे और आपके लिए डिफिरेंशल होंगी देखो अंडॉटर यह पावर प्ले में बॉलिंग करेंगी दूरे सिंगम वैंजूलिया दो बैटिंग करे करती है और बैटिंग से थोड़ से लाइक एकदम से राइट तो राइट कंपेर नहीं होगा बट मुझे ऐसा लगता है कि दूरे सिंगम को आप अगर कंपेर करना चाहते हो तो आप बहुत हत्तक से लंकन अथाबटो के साथ कंपेर कर सकते हो ओ जब चलती है दोनों बढ़ और अगर नहीं चलेंगी तो बहुत ही चोटा चोटा परफोर्मेंस करेंगी इनका कभीता कुनवर का हो गया मैंने बता दिया कभीता जोशी 13 मैच में सिर्फ आट ओवर है अभी के लिए मैं इग्णोरी करूंगा सोनी परकन इनको भी इग्णोर करेंगे डुमेंस्टिक ट केटे सरसोती कुमारी का इनके भी रिसेंट परफोर्मेंस थोड़े से ओफ है राइटम मीडियम संगीता राइडे को ज्यादा स्पिनर है नहीं इनके पास और पीछे अगर स्पिन करती है तो यह चार ओवर डाल जाएंगी संगीता राइड ऑफ एक बॉलर है और अगर यह जादा स्पिनर है नहीं तो संगीत राइड को बॉलिंग करते हैं देख सकते हैं दस मैंच में 25 ओवर ओवर थोड़ी से कट होते हैं इनका मैंने नोटिस किया वितिका मरा नसी का कुछ ऐसा अस्मीना कमार्चर यह यह मुझे बहुत अच्छी डिफेंशल लग रही है साथ म ललतिपूर मेओर वोमेंस चैंपियंशिप जो भी नाम है यहां पर इन्होंने अच्छा क्रिकेट कौन सा प्लेयर कैसा कहले है यहां पर भी सबसे ज्यादा रन सबसे ज्यादा रूबिना चेतरी दोनों टॉप रंगेटर और सिता जी का रन सबसे ज्यादा है उसके बाद इन्दू बर्मा जो आपको वन डाउन बैटिंग करते हैं रिख सकते हैं काजिल शिष्टे का पाच मैंच में केबल 97 रन बॉलर में से ध्यान देना सरीता मागर का पाच मैंच में आटी विकेट है और यहां पर भी सबसे ज्यादा विकेट सिता रना मागर का सेकेंड हाइस विकेट टिकर यहां पर भी रूबिना फो बेस्ट ऑप्शन शिता रना और रूबिना एक अब इसी उसके बाद अपसरी बेंकम पाच मैंच में ध्यान देना समझना कि पाच मैंच में इंदू का पाच मैंच में 11 और वर में 4 और सरसवती सरसवती डिपेंशल हो सकती है 5 match में 15 उबर इन्हों न भी डाड़ा है चलदे दोस्तों सिदा हमारे dream 11 टीम में अ गंच फिलाल ये रहेगा मरे dream 11 टीम जहांपर captain बनेगी सिदा रनामगर vice captain मैंडाउटली कमाल इनका बॉर्सट होता है तो यह भी probability स्राथी है कि betting से point देंगी तो वहाँ पे भी अच्छी cricket खेल रही है बट यह थोड़े से अंडर पेश है क्योंकि इनकी टीम से ना सिब इनको एक परफोमेंस देना है स्माइल है हमारे पास हमीजा है हमारे पास आई परमा है हमारे पास वह इन जूलिया है के कुन्योर है एस राई ए कमार चाना और दोस्तो ए एलिसा है जो रिसेंली फोम अच्छा रहा है इनका ठीक है फिलाल के लिए कैसी रहेगा मेरा टीम मेरे टीम में दोनों बॉलर को मैंने डिफेंशल लिया ये तो जरूर रहेंगी संगीता राई के ओवर सकट होने के हाई चांसेस रहेंग और इनका रहेंगे और इनका है रहेंगे बहुत अच्छा है मैं एक बार ही टुएट में लेके चलता हूं आपको दोस्तो ध्यान देना अब हीट टुएट रिकॉर्ड में क्यों मैंने कुनुवर को लिया लिए निपाल लुमिन का जो लास्त नेस्ट वहा था उसमें मलीश रहना मगर और रुबिना चेतरी बैट बल दोनों से दोनों पर्फोमेंस करता है यहां दो निपाल का जो 93 रन में एक युगेर गिरा वह एलिसा का था बागी रन आउट थे फिर नेपाल ओमें ने 126 रन बना है नेपाल में जब बैटिंग फर्स कियाना कंपेर्ट चार एक बैटिंग से बैटिंग से बैटिंग से बैटिंग से बैटिंग से बहुत पहले का रिकॉर्ड है 2019 का शायद डबलु दूडे सिंहम ने निकाले थे इस सेकेंड इनिंग्स में सिता रानम अगर सॉलर रन और कभीता कुनवर का एक विक है तो कभीता कुनवर आट ओफ तीन मैच दो बार इनको विकेट मिला था तो कभीता कुनवर एक अच्छी ऑप्शन है बट भी डर है कि इनके ओवर कट होने के प्रोबबिलिटिस रहेंगी और दूरे सिंहम जब ब अगर बॉलिंग फस्ट करेंगी विसी ऑप्शन अच्छी है एक अमार चान है हमारे पास एलिस है फिलाल के लिए गाईस यह रहे है मेरा कभरेश इस मैच का बट डेपिनिटल यह मेरा फाइनल अबडेट और डेमो टेम कुछ भी नहीं है जो फाइनल अबडेट होगा या मैं आपके साथ शेयर करूंगा टेलिग्राम चैनल तो दोस्तों आपको जूना है टेलिग्राम जिसका लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कॉमें सेक्शन में तो फटाबर जॉइन हो वीडियो काम पर टेलिग्राम पर थैंक्यू गैस मिलते हैं मैस्टैंब